हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में और POLITY के रैपिड क्वेश्चन में आज हम क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। आइडिया वही है कि पेन एंड पेपर आप साथ में रखिए, 360 डिग्री अप्रोच रहेगी और अपने टॉपिक्स को ज़रूर मार्क करिए और उनके साथ आप रिवाइज ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए without any further do start करते हैं पहले क्वेश्चन पे कि कौन सी ईयर में फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो है इंक्लूड हुए थे। 1974, 1975, 1976। तो देखिए दोस्तों, इसका सही, सही जवाब है 1976। तो अब बताइए कि टोटल फंडामेंटल ड्यूटीज़ कितनी है। चलो वो भी मैं बता देता हूँ, 11 है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में बताइए कि इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटी जो है वो कौन से अमेंडमेंट जो है उसके तहत आई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि first proclamation of emergency article 352 के अंतर्गत जो है वो कब हुई थी। 1975, 1971, 1965, 1961। देखिए 1975 में, ठीक है जी, 352 इंटरनल डिस्टर्बेंस के कारण जो है की गई थी और 2 साल की रही रही थी 1977 तक, ठीक है दोस्तों। तो आपको पता होना चाहिए कि बाकी जो टाइप्स की इमरजेंसी हैं वो कौन-कौन से आर्टिकल्स की हैं, ठीक है। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए दोस्तों। आइडिया ये है कि कमेंट सेक्शन आज भर देना चाहिए आपको, ठीक है, कि एक प्रोएक्टिव अप्रोच जब रहती है, ठीक है, आप जब कमेंट्स लिखते हैं तो हमें भी पता चलता है कि okay fine, this aspirant is actually solving the questions with us, so we are also motivated, alright. चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं कि under which article of Indian constitution high court can issue writ to protect the fundamental rights, ठीक है। आर्टिकल 15, आर्टिकल 32, आर्टिकल 35, आर्टिकल 226। तो देखिए दोस्तों, इसका सही जवाब है आर्टिकल 226, ठीक है। हाई कोर्ट के लिए जो आपकी जो रिट्स हैं वो 226 के अंतर्गत आती हैं, जिसका एम्बिट थोड़ा सा ज़्यादा है, ठीक है। और आपकी जो सुप्रीम कोर्ट की जो रिट की है ज्यूरिसडिक्शन वो आती है आर्टिकल 32 के अंतर्गत, ठीक है। और ये इनको हम, अ, यूजुअली जो हैं राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ के नाम से भी जानते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते कि मनी बिल जो है वो कौन से आर्टिकल में डिफाइन किया गया है। देखिए आर्टिकल 112 के अंतर्गत डिफाइन किया गया है, ठीक है। और मनी बिल जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। अभी इस, अ, RAPID DOSE में आपके एक दो और क्वेश्चन भी हैं जो कि मनी बिल से रिलेटेड हैं, इसलिए मैं थोड़ी सी इसके बारे में कम बात करूँगा, ठीक है। अब पूछा गया है अगले क्वेश्चन की कौन सा आर्टिकल है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो कि देवनागरी हिंदी को एक ऑफिशियल लैंग्वेज के अंतर्गत जो है कंसिडर किया जाता है। तो ये 343 के अंतर्गत है, ठीक है जी। उसमें क-, जो आपकी देवनागरी स्क्रिप्ट है वो यूज़ करेंगे, लेकिन आपकी जो न्यूमेरिकल्स हैं, न्यूमेरिकल्स मतलब कि जो लिखने वाले हैं वो देवनागरी में ना होके इंटरनेशनल अल्फ़ाबेट्स जो हैं उसमें यूज़ किए जा सकते हैं। ये आपका 343 में मेंशन्ड है।
आगे क्वेश्चन चलते हैं कि what was the duration in the making of Indian constitution. तो देखिए दोस्तों, इसमें ये जो अगर आपके जैसे लास्ट के जो हैं 5 डेज, 12 डेज, 7 डेज, ठीक है। अब देखिए कि इसमें एलिमिनेशन निकाल देते हैं, आपको सबको पता है कि 2 साल तो लगे ही थे, ठीक है। अगर आपने प्रियम्बल ढंग से पढ़ा है, ठीक है, तो आपको पता होगा, ठीक है, कि 2 साल तो लगे ही थे, ठीक है। अब बात ये है कि 2 साल लगे हैं तो ये दो ऑप्शंस हो सकते हैं, ये तो नहीं है और ये भी नहीं है, ठीक है। अब 2 इयर्स 10 मंथ्स 5 डेज़ हो सकता है, नहीं हो सकता है। तो देखिए इसमें 2 इयर्स 11 मंथ्स 18 डेज़ है, ठीक है। कुछ लोग कुछ बुक्स में ये 70 डेज़ भी दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन अगर आपके ऑप्शन में क्लोजेस्ट जो मिलता है आप उसी को ही टिक करेंगे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं कि which one of the following terms do not appear in constitution of India. Annual financial statement bill, appropriation bill, budget, consolidated fund of India. देखिए ये भी है, ये भी है, ये भी है। बजट जो है और एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बिल जो है वो सेम ही है, लेकिन बजट को हम कॉमनली बोल देते हैं, ठीक है, लेकिन इसका एक्चुअल में जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में दिया गया है प्रावधान, उसको हम बोलते हैं एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। अब देखिए कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने देखिए 26 नवंबर 1949 को, ठीक है जी, ये देखिए पीछे मैंने 1950 लिख दिया था, ठीक है, देखिए यहाँ ही से आ गया 1949 है, ठीक है। अब ये मैंने पीछे 1950 इसलिए बोला था जानबूझ के, I hope कि आपने वो स्टेटमेंट रेक्टिफाई कर ली होगी कि प्रियम्बल में लिखा हुआ है, लास्ट की लाइन में लिखा हेयर बाय एनैक्ट, और उसी में ही आपका आंसर दिया हुआ है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, ठीक है, ठीक है। और 1950 जो है 26 जनवरी को हमने किया था, ठीक है, हमने एनैक्ट किया था 26 जनवरी 1949 को और लागू जो हुआ था 26 जनवरी 1950 से, ठीक है। देखिए यहीं पे उसी में प्रियम्बल में ही लास्ट में लाइन में दे दिया हुआ है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। तो देखिए इसीलिए कहते हैं कि आप प्रियम्बल को बिल्कुल ही रट लीजिए, क्योंकि वहाँ से आपके वर्ड टू वर्ड जैसे वी द पीपल से ही आपको कई बार पूछ लेता है कि कॉन्स्टिट्यूशन की पावर कहाँ से डिराइव हो रही है, तो वी द पीपल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि गार्डियन ऑफ फंडामेंटल राइट्स कौन है, judiciary, executive, parliament, none of the above. तो देखिए जुडिशरी जो है वो गार्डियन है, मतलब सेफ गार्ड करता है। वो कैसे, देखिए राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ जो है, ठीक है, वो heart and soul of the constitution doctor Ambedkar ने इसलिए कहा था ताकि हमारे फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट किया जा सके, ठीक है। तो अभी हमने बात करके हटें कि रिट्स के बारे में, ठीक है जी। आर्टिकल 32 जो है सुप्रीम कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन है, आर्टिकल 226 जो हाई कोर्ट की। तो वो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ किस चीज़ के लिए दी है? फंडामेंटल राइट्स के लिए, ठीक है। तो ऑब्वियसली हम हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं तो जुडिशरी ही जो है उसकी रखवाली करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं कि who of the following move the objective resolution in constituent assembly. देखिए इसका सही जवाब क्या है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है बड़े ही इंपॉर्टेंट है, वो आपने क्या है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में रखे थे। अगले क्वेश्चन है how many members are nominated by president in Rajya Sabha. तो इसका सही जवाब क्या है दोस्तों, 12 मेंबर्स जो हैं वो नॉमिनेट करते हैं प्रेसिडेंट साहब इन राज्यसभा। पहले आपके लोकसभा में जो थे दो एंग्लो इंडियन का जो प्रावधान है वो भी दिया हुआ था, लेकिन अब वो डिलीट हो चुका है, ठीक है, देयर इज़ नो प्रोविजन, ठीक है। तो अगर आपसे कई बार ऐसे पूछे कि how many members are nominated by president in parliament, ठीक है, नॉट इन राज्यसभा और लोकसभा, तो आप उसका जवाब जो है 12 ही देंगे, 14 नहीं होगा क्योंकि 2 वाला क्लॉज मिट चुका है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मनी बिल जो है वो कहाँ पे इंट्रोड्यूस होता है, Lok Sabha, Rajya Sabha, joint sitting of both houses, none of the above. तो देखिए मनी बिल जो ज्यूरिसडिक्शन है वो लोकसभा की है, ठीक है। मनी बिल जो आर्टिकल 111 के अंतर्गत हम पढ़े थे, ठीक है, वो लोकसभा में इंट्रोड्यूस होता है। अब देखिए मैक्सिमम टाइम पीरियड जो है, नाइन टाइम पीरियड जो है दो सक्सेसिव सेशन के जो पार्लियामेंट को कितना होता है, ठीक है। तो इसमें जो है 6 मंथ्स दिया हुआ है, ठीक है। तो अमूमन हमारे 3 टाइप के सेशंस रहते हैं, ठीक है। तो 6 मंथ्स के हिसाब से देखिए सबसे पहले तो आपका बजट आ जाता है, ठीक है। बजट कौन सा हुआ, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है जी, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। फिर इसके बाद आता है हमारा, ठीक है, क्या आता है, मानसून सेशन, और अभी क्या चल रहा है, विंटर सेशन, ठीक है। तो ये 3 टाइप के हैं, ठीक है। तो इसमें मिनिमम 6, मतलब मैक्सिमम जो है 6 मंथ्स की गैप जो है वो होनी चाहिए, ठीक है, परमिसिबल, ठीक है। अब देखिए who decides whether a bill is money bill और नॉट. देखिए स्पीकर ऑफ लोकसभा जो है वो डिसाइड करते हैं, ठीक है। वो एक नोट लगा देते हैं किसी बिल के साथ कि this bill is deemed to be a money bill, और उसके बाद उस बिल को डिक्लेयर कर दिया जाता है एक मनी बिल के लिए, ठीक है। स्पीकर ऑफ लोकसभा की इसमें पावर रहती है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है कि which of the following articles in the shape of directive principle mentions the organisation of village panchayat. तो देखिए आर्टिकल 40 के अंतर्गत बोला गया है, ठीक है जी, विलेज पंचायत। और ये गांधीयन गांधीयन जो आपके डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के उसमें आता है, ठीक है जी, कि आपकी विलेज पंचायत को जो है ग्रास रूट लेवल की डेमोक्रेसी पे गांधी जी का बहुत ज़्यादा फोकस था। तो आर्टिकल 40 के अंतर्गत इसका जो मेंशन किया हुआ है डीपीएसपी पे, ठीक है। अब chief justice of high court जो है वो कौन अपॉइंट करते हैं? President, governor, chief justice of India, president on the advice of governor of the state and the chief justice of India. तो देखिए सबसे क्लोजेस्ट जो है यही है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, अपॉइंटमेंट जो है वो प्रेसिडेंट है, लेकिन ओथ कौन दिलवाते हैं? ओथ आपके जो हैं गवर्नर साहब दिलवाते हैं। इस पे कई बार आप कंफ्यूजन हो सकती है, तो oath is different, appointment is different, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन है कि which is not a correct statement. The Supreme Court is a watch dog of citizens liberty, B settles electoral disputes of the president and vice president of India, C interprets the constitution, D protects the directive principle of state policy. देखिए अब देखिए supreme court obviously watch dog है सिटीजन की लिबर्टी के, ट्रू है, ठीक है जी। इलेक्टोरल डिस्प्यूट ये पिछले वाले लेक्चर में हमने जो किया था बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। इंटरप्रेट्स द कॉन्स्टिट्यूशन ये भी सही है। तो अब देखिए एलिमिनेशन से अगर देखेंगे तो ये इसका सही जवाब है। और देखिए directive principle of state policies पे देखेंगे तो these are not enforceable, these are not enforceable in court of law, ठीक है। ये एक मेयर गाइडलाइंस हैं किसके लिए? स्टेट के लिए। हाँ, लेकिन ज़रूर ये है कि कई बार जो है आपके सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स ने जो है डायरेक्टिव प्रिंसिपल का हवाला दिया हुआ है अपनी जजमेंट्स के लिए, लेकिन ऐसा है कि वो कभी भी प्रोटेक्ट नहीं करते हैं डीपीएसपी सो, क्योंकि these are merely guidelines, ठीक है। अब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की पावर जो है रिट करने की, इश्यू करने की, जो हेबियस कॉर्पस की, ठीक है, वो किसके अंदर वेस्टेड है, ठीक है। Supreme Court, high court, Supreme Court and high court. देखिए अभी हम बात कर रहे थे रिट्स के बारे में, देखिए दोनों के पास ही है, ठीक है। हेबियस कॉर्पस जो है आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 के अंतर्गत ये है, ठीक है। पांच टाइप की हमारी रिट्स होती है। कमेंट सेक्शन में बताइए हमारी पांच टाइप की रिट्स कौन कौन सी है और हेबियस कॉर्पस जो है रिट स्पेशली क्या होती है, कमेंट सेक्शन में बताइए। अगला क्वेश्चन में चलते हैं कि who is the final authority to interpret the constitution. देखिए फाइनल अथॉरिटी हमारी सुप्रीम कोर्ट ही है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट क्योंकि गार्डियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन भी है तो इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जो है सुप्रीम कोर्ट ही करती है, ठीक है। और अगले क्वेश्चन पे चलते हैं कि who is responsible to make changes in name and boundary of the state. तो बिल्कुल ईजी सवाल है दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर इंडिविजुअली नहीं कर सकते, राज्यसभा भी इंडिविजुअली नहीं कर सकता, गवर्नर भी नहीं कर सकते, तो पार्लियामेंट साहब जो हैं, हम साहब नहीं, माफ़ कीजिएगा, पार्लियामेंट जो है हमारी जो names and boundaries of the state जो है वो चेंज करने की पावर रखती है, ठीक है दोस्तों। तो ये थे हमारे आज ट्वेंटी क्वेश्चंस, ठीक है। और आप देख चुके हैं कि इसमें मनी बिल जो है वो हाईलाइट पे था, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट भी हाईलाइटेड में था, ठीक है, और रेट्स भी हाईलाइटेड थे और आपको लग गया होगा पता कि किस टाइप से आज के जो फोकस ऑफ टॉपिक्स क्या रहे हैं, ठीक है। आज प्लीज़ जाके उनको लिख लीजिए पेन एंड पेपर पे, उनको पर्टिकुलरली रिवाइज़ कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों, तो आपसे फिर से मुलाकात होगी। कमेंट सेक्शन में प्लीज़ अपने आंसर्स बताइए कि आपने कितने सही हुए हैं, कितने गलत हुए हैं, ताकि हमें भी थोड़ा मोटिवेशन आए कि यस आप हमारे साथ प्रैक्टिस कर रहे हैं। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार, बाय बाय।